बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव और बिहार बीजेपी प्रभारी भूपेंद्र यादव जी हमारे साथ हैं। आज बीजेपी ने अपना मैनिफेस्टो जारी किया है और जो वादे किए गए हैं इसी से जुड़ा उनसे सवाल होगा। भूपेंद्र यादव जी, जिस तरीके से कहा जा रहा है कि आरजेडी ने जो घोषणा पत्र जारी किया और उसके बाद बीजेपी ने, ये नहले पे दहला है बीजेपी का, आरजेडी 10 लाख नौकरी का वादा कर रही थी और आपने 19 लाख नौकरी का वादा कर दिया, कैसे करेंगे?
हमने रोजगार के अवसरों की बात करी है। रोजगार के अवसरों का अर्थ होता है कि आत्मनिर्भर भारत में फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। बिहार मूलतः एग्रीकल्चर बेस्ड स्टेट है और एग्रीकल्चर स्टेट में ये जो 1000 फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन बन रहे हैं, योजना शुरू हो गई है। इस 1000 फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन में 10 लाख लोगों को रोजगार के अवसर मिलेंगे। मखाना से लेकर विभिन्न औषधीय पौधों से लेकर लीची से लेकर के जो बिहार का अपना उत्पादन है उसमें अगर फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन बनेंगे तो उसमें 10 लाख रोजगार बनेंगे। आईटी सेक्टर में बिहार में 5 लाख नए रोजगार बनेंगे। नई शिक्षा और स्वास्थ्य क्षेत्रों में बिहार में नए 4 लाख रोजगार के अवसर उपलब्ध होंगे।
नहीं तो इस हिसाब से देखें तो आरजेडी का वादा ज्यादा प्रॉमिसिंग लग रहा है, क्योंकि तेजस्वी ने कहा है कि पहली कैबिनेट में ही 10 लाख लोगों को नौकरी देंगे।
कहाँ से नौकरी देंगे? हमने तो एक्सप्लेन करा है, हमने हर चीज को पूरी तरीके से एक्सप्लेन करा है किस क्षेत्र में बढ़ेंगे। नौकरी नहीं है, रोजगार के अवसर हैं। आखिर रोजगार के अवसरों की जो योजनाएं चल रही हैं, जिन योजनाओं का अपने आप में काम हो रहा है, उस रोजगार के अवसरों को आगे बढ़ाने की बात है। केवल कैबिनेट लिखने, कैबिनेट का नोट बनता है, सैंक्शन होती है, कैबिनेट के नोट के लिए वित्त की स्वीकृति होती है, लेकिन ये रोजगार के अवसर ऐसे हैं जिसको स्वाभाविक रूप से प्राप्त किया जा सकता है, अचीवेबल लक्ष्य। लेकिन इसके साथ आपको तो ये 19 लाख लग रहा है, बिहार में जो 15 साल सरकार चली है उसने महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए 1 करोड़ 20 लाख महिलाओं को स्वयंसेवी समूहों से जोड़ा है। जो जीविका दीदी बिहार में बहुत बड़ा महिलाओं के आर्थिक सशक्तिकरण का कार्यक्रम हुआ है, उसमें भी हमने कहा है कि हम 1 करोड़ महिलाओं को 1 करोड़ महिलाओं को और आत्मनिर्भर बनाने के लिए स्वयंसेवी संस्थाओं से जोड़ेंगे। 15 साल सरकार ने जिस परिपक्वता के साथ काम किया है, उस परिपक्वता को आगे और अच्छे तरीके से ले जाने के लिए बहुत सोच समझकर विचार करके इसको बनाया गया है।
आपने 3 लाख शिक्षकों की भर्ती का वादा किया है, तो तेजस्वी ने भी कहा है कि शिक्षकों के लिए बहुत कुछ किया जाएगा और बिहार में शिक्षकों के आंदोलन से जुड़ी समस्या हमने हर बार देखी है।
बिहार में शिक्षकों के लिए अभी सरकार ने सारा पैकेज निकाला, हमने 3 लाख और नए पद शिक्षकों की बात करी है, लेकिन हमारे 19 लाख एकदम क्लियर है, उधर से कोई क्लियर कुछ नहीं है। हमारे पास शासन का, प्रशासन का एक अनुभव है, उसी के आधार पे सारा विषय आया है।
प्रवासी मजदूरों की समस्या हमने देखी ये कोरोना काल में लॉकडाउन के दौरान में पलायन रोकने का वादा किया गया है आरजेडी के घोषणा पत्र में।
बीजेपी का क्या विजन है इसके लिए? घोषणा पत्र में क्लियरली कुछ दिखता नहीं है प्रवासी मजदूरों के
बीजेपी के बीजेपी के घोषणा पत्र में जितना भी आप एफपीओ के माध्यम से नए रोजगारों का सृजन कर रहे हैं, वो सब उन्हीं क्षेत्रों का सृजन है जो एक तरीके से नया बढ़ाने का विषय है। आखिर जब आप रोजगारों को बनाते हैं और फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन की संस्था को आप आगे बढ़ाते हैं, तो निश्चित रूप से इससे उन सब अकुशल कामगारों को रोजगार मिलेगा जिनको आज उसकी आवश्यकता है।
छात्रों के लिए आरजेडी के घोषणा पत्र में बहुत कुछ है। कहा गया कि एग्जामिनेशन सेंटर तक जाने के लिए जो किराया होगा वो हम देंगे, जो फॉर्म भरते हैं पहले एग्जाम के पहले उसके लिए भी किया गया है। आपने छात्रों पर ज्यादा फोकस नहीं किया अपने मैनिफेस्टो में।
बिहार में पूरे खेल विश्वविद्यालय को बनाने की बात करी और सबसे बड़ी बात है कि आज जो बिहार का नौजवान है जो आगे पढ़ना चाहता है, मेडिकल और टेक्नोलॉजी तकनीकी क्षेत्र में पढ़ना चाहता है, उसके मन में ये विषय होता है कि हिंदी के कारण वो अपना आगे नहीं जा पाता। ये एक बहुत बड़ा विषय हमने लिया है कि हिंदी भाषा में मेडिकल और टेक्नोलॉजी को के को हम शुरू कराएंगे। दुनिया के हर देश में, रशिया से लेकर जो भी दुनिया के देश आगे बढ़े हैं, वो इसलिए आगे बढ़े हैं कि उनकी अपनी भाषाओं में टेक्निकल शिक्षा की पढ़ाई होती है। और बिहार जैसे सदूरवर्ती गरीब राज्य का जो नौजवान है, जो बचपन से हिंदी पढ़ता हुआ आता है, दसवीं और ग्यारहवीं वो हिंदी में करता है, उसके लिए जो तकनीकी शिक्षा है उसको हिंदी में उपलब्ध कराने की बात है। मुझे लगता है ये छात्रों का आगामी विकास के साथ जोड़ने का एक बहुत बड़ा ये बिहार के विकास के लिए काफ़ी होगा।
ये छात्रों को कन्विंस करने के लिए काफी होगा मैनिफेस्टो में जो आपने।
बिहार को जो चाहिए, जो ज़मीन से जुड़े हुए लोग चाहिए, मेरे को लग रहा है ये इस विषय पर बहुत बड़ा विषय होना चाहिए, बड़ा विषय है। हिंदी भाषा में अगर आप टेक्निकल कॉलेज खोलते हैं तो ये अपने आप में एक बड़ा विषय है।
आपने कोरोना वैक्सीन के बारे में कहा है कि बिहार के लोगों को कोरोना वैक्सीन मुफ्त में मिलेगी, इसके बारे में कुछ कहेंगे आप?
निश्चित रूप से कोरोना की इस लड़ाई को माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में और प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में पूरी तरीके से लड़ा गया है। और कोरोना के समय में चाहे गरीब महिलाओं को जनधन में खाते पहुंचाने का विषय हो, चाहे वह गरीब महिलाओं को उज्ज्वला गैस देने का विषय हो, चाहे बिहार के गरीब व्यक्ति को छठ तक एक राशन पहुंचाने का विषय हो, सारे विषयों में सरकार ने बहुत प्रतिबद्धता के साथ काम किया है। और हमारा ये मानना है, क्योंकि अब कोरोना की वैक्सीन तीसरे चरण को भी पार कर चुकी है, जैसे ही कोरोना की वैक्सीन आएगी सभी लोगों को निःशुल्क टीकाकरण कराया जाएगा। हम कोरोना मुक्त बिहार करेंगे।
ज्यादा वक्त आपका नहीं लूंगी, दो सवाल और है मेरे। खैर अभी ये भी नहीं पता है कि वैक्सीन कब तक बनेगी। एक सवाल मेरा ये है कि बार बार लोग कह रहे हैं,
वैक्सीन के तीन स्टेजेस पार हो गए हैं और हम कोरोना मुक्त बिहार करने का हमारा संकल्प है, क्योंकि हम पिछले छह महीने में गरीबों के साथ खड़े हुए हैं और बिहार में छठ तक सबको मुफ्त राशन दिया गया है। आखिर हमने जब सबके लिए अनाज की व्यवस्था करी है, जनधन खाते की व्यवस्था करी है, किसान सम्मान निधि की व्यवस्था करी है, जब ये सारी व्यवस्थाओं में हम सौ प्रतिशत पूरे उतरे हैं, तो जैसे ही वैक्सीन आएगी हम बिहार को पहला कोरोना मुक्त राज्य भी बना लेंगे।
कांग्रेस ने अपने मैनिफेस्टो में कहा है कि किसानों का कर्ज माफ कर देंगे।
आपने किसानों को लेकर के कोई क्लियरली मैनिफेस्टो में अनाउंसमेंट नहीं की है, घोषणा नहीं की।
दलहन के उत्पादन की बात कही है, फार्मर प्रोड्यूस ऑर्गेनाइजेशन की बात कही है, किसान सम्मान निधि ऑलरेडी बिहार के आठ करोड़ किसानों को जा रहा है, किसानों के उत्पादन की सारी बातें इस घोषणा पत्र में।
कर्ज माफ करने जैसी कोई घोषणा क्यों नहीं है?
किसानों के उत्पादन हम बढ़ा रहे हैं, किसानों को छह हजार रुपये साल का किसान सम्मान निधि में दे रहे हैं, तो ये सारा विषय तो किसानों के कल्याण के लिए कर रहे हैं।
बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलेगा, ये उम्मीद थी लोगों की इस बार आपके मैनिफेस्टो में ऐसा कुछ होगा अनाउंसमेंट,
बिहार में मैं आपको बताना चाहता हूं कि अब केंद्र सरकार के द्वारा जो आकांक्षी जिले बनाए जाते हैं कि किसी राज्य में जो जिले पिछड़े हुए हैं उसमें बिहार के जिलों का भी चयन किया गया है। जो अप्रवासी मजदूर आए थे और वो जब बिहार में आए थे तो उसके लिए केंद्र सरकार ने आत्मनिर्भर बिहार में जो पैकेज दिया था उसमें भी बिहार के खगड़िया के बेलदौर में ही माननीय प्रधानमंत्री जी ने कार्यक्रम की शुरुआत करी थी। तो हम, हम पूरी बिहार विशेष राज्य ही बनेगा हमारे नेतृत्व में और इसीलिए हमने उसको आत्मनिर्भर बिहार का नाम दिया है।
तो मिलेगा विशेष राज्य का दर्जा? तो अगर ये सबसे बड़ी अनाउंसमेंट थी तो सबसे पहले आपके मैनिफेस्टो में ये होना चाहिए।
बिहार को आत्मनिर्भर बिहार बनाने की बात मैंने कही और हमने, हमारा टाइटल ही आत्मनिर्भर बिहार है। आत्मनिर्भर बिहार है कि बिहार अपने आप में सबसे आगे बढ़ेगा।
जी अच्छा, अगर Tejashwi Yadav ये कहते हैं कि मेरी लड़ाई जेडीयू से नहीं है बीजेपी से है, तो इसका मतलब हम क्या समझें कि नीतीश से उनकी लड़ाई नहीं है जो आपके मुख्यमंत्री का चेहरा है इस बार NDA गठबंधन में?
हम अरे हमारी उनकी दो, वो खुद कंफ्यूज है या NDA मजबूत है, NDA में नीतीश जी का नेतृत्व है और नीतीश जी के नेतृत्व में ही हम NDA चुनाव लड़ रहा है और वो मुख्यमंत्री बनेंगे। पंद्रह साल से जिस विकास की दर को हमने हासिल किया है उसी को आगे बढ़ाने का काम।
इस बार कहा जा रहा है कि Nitish kumar के लिए एंटी इनकम्बेंसी हावी होगी। लोग कह रहे हैं कि पंद्रह साल का बहुत समय होता है और उस तरीके का विकास नहीं किया Nitish kumar ने, तो बीजेपी को लग रहा है कि इसका खामियाजा होगा नीतीश के चेहरे पर चुनाव लड़ रही है।
पंद्रह साल में पंद्रह साल में विकास की दर अगर बढ़ी है, पंद्रह साल में जीडीपी अगर बढ़ी है, पंद्रह साल में पर कैपिटा इनकम पहुंची है, पंद्रह साल में पानी, बिजली, सड़क सब जगह पहुंचा है, पंद्रह साल में विकास की एक नई मजबूत नींव खड़ी हुई है, तो इसी से तो विकास आगे, आगे बढ़ रहा है और इसी विकास पे हम आगे जाने का काम कर रहे हैं।
चलिए, बहुत शुक्रिया हमें समय देने के लिए। तो भूपेंद्र यादव जी हमारे साथ थे और भूपेंद्र यादव ने ये कहा है कि इस बार जीत हमारी ही होगी क्योंकि मैनिफेस्टो में बिहार के विकास से जुड़ी सभी बातें हमने की है और आत्मनिर्भर बिहार इस बार हम बनाएंगे अगर हमारी सरकार आती है तो। कैमरा पर्सन राजू के साथ अंजलि, पटना।
परवाह देश की, सोमवार से शुक्रवार रात 10 बजे TV9 Bharatvarsh पर।